हेलो एवरीवन, भाई मैं साहिल तिवारी आज आप सभी के साथ जुड़ चुका हूं teachers adda के माध्यम से एक ऐसे प्रश्न के जवाब को लेकर जो कहीं ना कहीं आपको बहुत बेचैन करे बैठा है, बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं मेंटली बार बार वो लौट लौट के आपके दिमाग में जगह बना रहा है प्रश्न। और वो प्रश्न है आपके DSSSB का जो एग्जाम, जो वैकेंसीज आई हैं उसको लेकर, DSSSB 2021 की जो वैकेंसीज आई हैं उसको लेकर, उसको लेकर प्रश्न है कि भैया एग्जाम कब होगा, एग्जाम 2021 DSSSB का कब होगा। तो इसका जवाब लेकर मैं आप सभी के साथ हाजिर हूं, लेकिन मैं आशा करूंगा उससे पहले सारे के सारे लोग एक बार teachers adda के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, एक बार सारे के सारे लोग teachers adda के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी आपके मन में जो ये प्रश्न बन रहा है इसका जवाब बिल्कुल आपको मिलने वाला है मेरे दोस्त। सबसे पहले अगर हम बात करें, अगर हम बात करें तो आपका जो अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म होने वाला है आपका DSSSB exam के लिए वो 25 मई से स्टार्ट हो रहा है, 25 मई 2021 से स्टार्ट हो रहा है। एंड जो लास्ट डेट रहने वाली है, अगर मैं बात करूं जो लास्ट डेट रहने वाली है आपके इस एग्जाम को लेकर, वो लास्ट डेट क्या रहने वाली है, वो लास्ट डेट रहने वाली है 24 जून। 24 जून 2021 को लास्ट डेट रहेगी। मतलब 25 मई से लेकर 24 जून तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लगभग एक महीने का टाइम है पूरा, आपके पास एक महीने का टाइम है। अब देखिए, आपको पता है कि सिचुएशन कौन सी है, कोविड की सिचुएशन चल रही है और साथ ही साथ अभी 24 जून तक आपके फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। तो सबसे पहला पॉइंट मेरा यह है कि आप लोग फॉर्म फिलअप करने में 24 जून का वेट मत करो, आखिरी तारीख का वेट मत करो। आपको पता है 25 मई से फॉर्म फिलअप होंगे, तो कोशिश करो 25 को, 26 को, 27 को, 28 को, मतलब मई के अंदर ही फॉर्म फिलअप करके बैठ जाओ। जून में जाने का क्या वेट करना मेरे दोस्त की 24 जून की शाम को ही मैं देख रहा हूं सर्वर बिजी आ रहा है, क्या दिक्कतें, बहुत सी दिक्कतें हो सकती हैं। तो इतना डिले मत करना। अगर पेपर देने का मन बना रखा है तो फॉर्म को फिलअप पहले ही कर देना, पहले ही फॉर्म फिलअप हो जाना चाहिए। अब बात रहती है कि एग्जाम कब कंडक्ट किया जाएगा। तो देखो, एग्जाम सबसे पहले तो एक कोविड वाली सिचुएशन चल रही है एंड जब 24 जून तक आपका फॉर्म फिलअप होगा तो मिनिमम मिनिमम 90 डेज का गैप तो रखा ही जाएगा, 90 दिन का गैप तो रखा ही रखा जाएगा। तो आपका जो एग्जाम है वो या तो कंडक्ट होने वाला है सितंबर लास्ट में या अक्टूबर। ये टेंटेटिव डेट है, कंफर्म डेट नहीं है, क्योंकि अभी DSSSB की तरफ से ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया जिसमें उन्होंने डेट को मेंशन किया हो। ये एक एस्टिमेटम डेट है, एक आपकी टेंटेटिव डेट है, किस पर प्रीवियस आंकड़ों को देखते हुए कि एक फॉर्म फिलअप होने के कितने दिन बाद DSSSB exam कराता है। तो लगभग 90 से 120 दिन के बीच में एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है। तो उसको देखते हुए ही आपको बताया जा रहा है कि या तो सितंबर लास्ट या अक्टूबर में जाके आपका एग्जाम DSSSB का आपको देखने को मिल जाएगा। तो मुझे लगता है आपको जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो teachers adda के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को बाकी सारे लोगों के साथ साझा भी करें, शेयर भी करें, ताकि और लोगों को पता चल जाए भाई जो प्रश्न उनको परेशान कर रहा है उसके लिए परेशान मत होइए। और अब जो टाइम है वो प्रिपरेशन के लिए मिला है, ये जो बीच में 90 दिन या 100 दिन का गैप होगा वो प्रिपरेशन का होगा मेरे दोस्त, और उसमें अभी से जुट जाओ, अभी से लग जाओ। teachers adda पर क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं आपके DSSSB के एग्जाम के लिए हर एक सब्जेक्ट की, तो अभी से लग जाइए तैयारी में, क्योंकि देर नहीं करनी है मेरे दोस्त। Thank you so much everyone, जय हिंद, वंदे मातरम।